भारतवर्ष के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर प्रणव मुखर्जी, इनका अपने पार्थिव पर को छोड़कर जाना, उनके संपर्क में आए हम सभी संघ के स्वयंसेवकों के लिए एक बहुत बड़ी कमी का सामना करने की घड़ी है। जब वो राष्ट्रपति थे तब दो बार और उसके बाद भी तीन चार बार मैं उनको मिला हूँ। पहली भेंट में ही उनके आत्मीय और उदार स्वाभाविक व्यवहार ने मुझे ये भुला दिया कि मैं भारत के राष्ट्रपति से बात कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने घर के किसी बुजुर्ग से बात कर रहा हूँ। और ये उनका व्यवहार सदा सर्वदा सर्वत्र जितना मैंने देखा सबके साथ देखा। यहाँ वो संघ के वर्ग में वर्ग को देखने के लिए आए थे और भी दस बारह अतिथि थे, उनके साथ उनके परिचय का कार्यक्रम था। तो सब आकर बैठ गए, प्रणवदा भी आकर वहां बैठ गए और कार्यक्रम का संचालन करने वाले खड़े होकर अब शुरू होने ही वाले थे प्रस्तावना करने के लिए। उतने में डॉक्टर प्रणव मुखर्जी खड़े हो गए और उन्होंने कहा, देखो हम यहाँ पर परिचय के लिए एकत्रित आए हैं, मैं मेरे से प्रारंभ करता हूँ। खड़ा होकर उन्होंने अपना परिचय सबको दिया, थोड़ा सा परिचय दिया, मैं प्रणव मुखर्जी भारत का राष्ट्रपति रहा हूँ, ऐसा करके वो बैठ गए। ये इतनी अनपेक्षित बात थी, सब लोग अवाक रह गए और सब लोग मन ही मन उनके इस सादगी की और मिलनसारिता के कायल हो गए। इतना सबके साथ सामान्य होकर घुलने मिलने वाले वो थे, लेकिन वो बहुत बड़े अनुभवी परिपक्व ऐसे चिंतक भी थे, उनके पास जानकारी भी थी। दीर्घ जीवन में अनुभव के कारण उस जानकारी को पचाकर सद दिशा में उसका उपयोग करने वाला विवेक भी उनके पास था और इसलिए हम जैसे लोगों के वो मार्गदर्शक बुजुर्ग थे। उनके साथ बैठे, जितना देर बैठेंगे लगता था और बैठे, वो और बोले। हम अपने आप अपने में अपने व्यक्तित्व को समृद्ध होता उनके सान्निध्य में अनुभव करते थे।
लंबा राजनीतिक जीवन, कुशल राजनीतिज्ञ का बहुत सफल जीवन उनका रहा। सब प्रकार की चालें भी वो जानते थे, परंतु इस राजनीति के ऊपर उठकर देश हित में सबको अपना मानकर चलने की और राजनीतिक मतभेदों के बावजूद सबको अपना बनाने की उनकी वृत्ति, ये सदैव उनके व्यवहार में हमने देखी है। हमने एक विद्वान को खोया है, देश हित के लिए सदैव चिंतित रहने वाले एक देशभक्त को खोया है। हमारे आपके सामाजिक और व्यक्तिगत व्यवहार में विवेक के मार्गदर्शन को देने वाले एक सुहृद को खोया है, बुजुर्ग को खोया है। ये जो हमारी क्षति हुई है वो कभी पूरी नहीं हो सकती। मेरे जैसे कई लोगों के जीवन में प्रणवदा बहुत थोड़े समय के लिए आए, परंतु वो सदैव याद रहेंगे, सदैव लगेगा कि उनका होना हमारे लिए कितना आवश्यक था। नियति की इच्छा है, उसको हम कुछ कर नहीं सकते। उनके परिवारजनों के शोक में हम सब समान संवेदना रखते हुए सहभागी हो रहे हैं और उनके आत्मा की सद्गति के लिए ईश्वर चरण में प्रार्थना कर रहे हैं।